ये आवाज़ तो
संजू की है।
वो अंदर कैसे पहुँच गया?
संजू को कोल्ड स्टोर में बंद देख नीति ने बचाने की की कोशिश, दलजीत ने नीति पर किया बड़ा हमला। Colors TV के शो parineeti के अपकमिंग एपिसोड में हमें ये देखने मिलेगा जैसा कि कोल्ड स्टोर के बाहर अब दलजीत संग नीति भी आ पहुँची है, जहाँ पर वो पार्वती के मौत का इंतजार कर रही होती है। लेकिन ऐसे में जब संजू अंदर से मदद की पुकार लगाता है तो यहाँ पर नीति ये आवाज़ सुन लेती है और जब उसे ये पता चलता है कि ये आवाज़ संजू की है तो नीति कोल्ड स्टोर के दरवाजे को खोलने की कोशिश करती है, जहां पर दलजीत उसे रोकता है। लेकिन यहां पर नीति दलजीत की एक नहीं सुनती है और कोल्ड स्टोर के दरवाजे को खोलने की कोशिश करती है नीति, जहां पर नीति के सर पे जोर से वार करता हुआ दलजीत नजर आ रहा है और ऐसे में नीति बेहोश होकर नीचे गिर जाती है, जहां पर नीति कोल्ड स्टोर का दरवाज़ा नहीं खोल पाती। और अब ऐसे में संजू और पार्वती यानी कि परी दोनों कोल्ड स्टोर में ठंड में तड़प रहे हैं, जहां पर जब संजू पार्वती को संभालने की कोशिश करता है और उसे अपने करीब लाता है, यहाँ पर वो देखता है कि वो ऑलरेडी बेहोश हो चुकी है, जहाँ पर जब वो परी के हाथ को थामने की कोशिश करता है तो परी का हाथ लुढ़कता हुआ नीचे गिर जाता है। ऐसे में परी को यूं देखकर संजू से बर्दाश्त नहीं होता, जहां पर परी के लिए संजू की फिक्र काफ़ी ज़्यादा बढ़ती हुई नजर आ रही है। वेल, क्या होने वाला है आगे जानने के लिए जुड़े रहें हमारे साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।